मацию स्थाAl 나 29459 या दोस्तों बहुत सी रिक्वेस्ट ये कमेंट मेरे पर आती हैं कि तर काइन मास्टर में बीडियो लेयर का उप्संस आ रहा है लेकिन हमारे काइन माश्टर में बेडियो लेयर का उप्संस नहीं आता ऐसा क्यू होता है इसी बारे में मैं आज आप से बात करने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है पवन कुमार तो आप देख रहे हैं इंटरनेट टिप यूटूब चैनल दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब आप अपने एंड्रोइड डिवाइस में प वहां पर आपको बीडियो का उप्संस जो है नहीं मिलता आपको वहां पर इमेज ड्रॉइंग हैंड्राइटिंग या फिर इस्टीकर जैसे चार्ट से पांच उप्संस मिल जाते हैं लेकिन आपको बीडियो का उप्संस नहीं मिलता जिसके कारण बद आप जो है अपने का काईटव मास्ट की लेल में कैसे add करना है इसी बारे में इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे दोस्तो आपको करना क्या होगा आपको काइन मास्टर एप्लीकेशन को प्लेश्चोर से डाउनलोड ना करते हुए मैं आपको एक description में link दे रहा हूँ आप उस पे click करके हमारे link से उसको download कर सकते हैं download करने के बाद आप उसको install कर लेंगे install करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी device में जो काइन master open हुआ है या फिर install हुआ है तो आप उसको open कर लेंगे open करने के बाद आप जो है layer के options पे click करेंगे मैं उम्मीद करूँगा कि आपकी layer में video का options आ चुका होगा किसी कारण बद आपके काइन master application में video का options अभी भी add नहीं हुआ है तो आप बिरकुल भी चिंता ना करें आपको जो है simply अपने काइन master application को open करना है यह मैंने अपनी काइन master application को open कर लिया है open करने के बाद आपको इस application का interface कुछ इस परकार से दिखाई देगा यहाँ पे लिखा हुआ है काइन master unless your gravity दोस्तों यहाँ पे जब आप कोई भी video create करते हैं तो simply आप जो है plus के निसान पे क्लिक करते हैं लेकिन आपको plus के निसान पे क्लिक ना करते हुए यहाँ से आपको help लेनी होगी यहाँ पे आपको जो तीन options दिखाई दे रहे हैं यह आपकी पूरी property काइन master के लिए है आप यहाँ से उसके बारे में किसी प्रिकार से जानकारी ले सकते हैं जानकारी मैं आपको आज सिर्फ video का options एड़ करने की देने वाला हूँ तो आप जो है यह तीसरा options जो आपको दिखाई दे रहा है जहाँ पे एक चाबीस ही है तो मैं आपको इस पे किलिक करना है यह मैंने इस पे किलिक कर दिया यहाँ पे support लिखावा रहा है और यहाँ पे support के लिए दो options आ रहे हैं तो यहाँ पे आप website के options पे किलिक करके इस application के बारे में पूरी detail से जानकारी ले सकते हैं कि कौन सा options या फिर कौन सा feature किस काम के लिए यूज किया जाता है लेकिन हमको सिर्फ इस application में अभी video layer का options set करना है या फिर add करना है तो हम email support पे एक बार किलिक कर देंगे किलिक करने के बाद यहाँ पे how can we help का options उपर आपको question जो है दिखाई दे रहा होगा तो मैं यहाँ पे एक answer जो है select करना होगा हमें करनी है feature request तो उपर ओजो आपको options दिखाई दे रहा है feature request का सबसे उपर आप इस पे एक बार किलिक करेंगे यहाँ पे आपको बहुती blur writing में दिखाई दे रहा होगा please describe the issue in as much detail a possible जो आपकी possible detail है आप उसको यहाँ पे describe कीजिए तो यहाँ पे हम अपनी feature की request जो है देना चाहते हैं तो यहाँ पे हम एक message type कर देंगे जो मैं यहाँ पे paste करने वाला हूँ यह जो है मैंने पहले से type करके रखा है तो मैं वीडियो को न पढ़ाते हुई इसलिए मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है तो यह जो दोस्तो यह message आपको अपने यहाँ पे आने के बाद type करना है यह message कुछ इस परिकार से होगा मैं आपको पढ़के बता दूँ set up the video layer options in our काइन मास्टर हमारे काइन मास्टर में video layer का options set कीजिए आप इस feature की request कर रहे हैं काइन मास्टर टीम से तो दोस्तो बस आपको यह message यहाँ पे type करना है और आगे जो है आपको यहाँ पे जो है प्लीज असेप्ट रिक्वेस्ट यह यहाँ पे पूरी तरह से message टाइप करने के बाद डन के बटन पे क्लिक करके send के बटन पे क्लिक कर देना है आपकी email feature request की काइन मास्टर टीम के पास पहुँच जाएगी और आपके काइन मास्टर application में layer के options पे जाकर जो है वीडियो का options add हो जाएगा तो दोस्तो आपको सिर्फ इतना काम करना है जो मैंने आपको बताया मैं यहाँ पे send करके आपको इसलिए नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि दोस्तो मेरे काइन मास्टर में video layer का options पहले से ही add है तो इसलिए मैं जो है इस feature request को दोवारा से reply या फिर send नहीं कर सकता तो मैं यहाँ से back जाकर आपको दिखा दूँ के मेरे काइन मास्टर में पहले से ही video layer का options है तो यहाँ पे मैंने plus के निसान पे click किया empty project को select कर लिया अब यहाँ पे मैंने एक background को जो है select कर लेंगे यहाँ पे मैंने कोई भी white background यहाँ से ले लिया अब मैं आपको यहाँ से layer कोल के दिखा रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे video, image, sticker, text और handwriting यहाँ पे 5 के 5 options आपको दिखाई दे रहे हैं जिसमें सबसे उपर आपको video layer का options दिखाई दे रहा है तो इस पिरकार से दोस्तों आप अपने काइन master application में video के options को add करवा सकते हैं दोस्तों अगर यह video हमारी आपको पसंद आई हो तो हमारी video को like कीजिए, share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए, thank you for watching my video